हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के लिए बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी नाश्ता की रेसिपी लेकर आई हूँ। इस नाश्ते को हम बहुत ही कम सामानों में और घर में ही रखे कुछ सामान से बनाकर तैयार कर सकते हैं। इसके लिए वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। चलिए आज की रेसिपी बना लेते हैं। इसके लिए यहाँ मैंने सबसे पहले चार मीडियम साइज़ के बॉयल आलू लिए हैं। आलूओं को इस तरह से हाथों से मैंने मैश किया है। आप चाहें तो इन्हें कद्दूकस से कद्दूकस भी कर सकते हैं। इस तरह से सभी आलूओं को अच्छे से मैश कर लेना है। अब साथ ही यहाँ मैंने इसमें तीन ब्रेड लिए हैं। ब्रेड आप आपके पास जो भी ब्रेड हो, ब्राउन ब्रेड, वाइट ब्रेड, जो चाहे आप यूज़ कर सकते हैं। इस तरह से इन्हें ऐसी ही छोटे टुकड़ों में काट कर बाउल में डाल दें। साथ ही एक बड़ा प्याज बारीक कटे हुए, बारीक कटी हुई हरी मिर्च, कद्दूकस किए हुए एक इंच अदरक का टुकड़ा, साथ ही दस से बारह लहसुन की कलियाँ उन्हें भी बारीक टुकड़ों में कट कर लें। साथ ही चिली फ्लेक्स, मिर्च आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अमचूर का पाउडर, काला नमक और स्वाद अनुसार सफ़ेद नमक। अब बारीक कटे हुए धनिया पत्ती। आप अमचूर पाउडर की जगह चाट मसाला ले सकते हैं या तो नींबू का रस भी ले सकते हैं। अब सभी चीज़ों को अच्छों से हाथों से इस तरह से मैश करते हुए हमें इन्हें मिक्स कर लेना है। पानी हमें इसमें बिल्कुल भी नहीं डालना है। जो हमने उबले आलू लिए थे उसके मॉइस्चर से ही पूरा डो बन के तैयार हो जाएगा। इस तरह से बस अच्छे से हाथों से इन्हें मैश करते हुए और ब्रेड को अच्छे से मसलते हुए पूरा डो तैयार कर लें। देखिए कुछ सेकंड में ही हमारा डो अच्छे से बन के तैयार हो जाएगा। देखिए इतना गीला हमें डो रखना है। अब यहाँ मैंने कॉर्नफ्लेक्स लिया है, या तो मक्का पोहा या मक्का चिप्स भी इसे बोलते हैं। ये बिना तला हुआ है। अब इसे मिक्सर जार में डाल डालकर इस तरह से हल्का दरदरा कर लेना है। अब एक हाथों में हल्का सा पानी या तेल लगा लें। अब थोड़ा थोड़ा मिक्सचर लेकर इस तरह से मैंने यहाँ टिक्की का आकार दिया है। आप चाहें तो अपने पसंद के आकार में इन्हें बना सकते हैं। अब इस तरह से हमने कॉर्नफ्लेक्स में इन्हें अच्छे से कोट कर लिया है। देखिए इस तरह से सभी टिक्कियों को मैंने यहाँ कोट करके बना लिया है। अब एक तरफ मैंने यहाँ तेल गरम करने रख दिया था। तेल का टेम्परेचर बहुत ही कम रहना चाहिए और गैस का फ्लेम हमें स्लो ही रखना है। अब इस तरह से आपके फ्राई पैन में जितनी टिक्की आए आप इन्हें डालकर फ्राई कर लें।
और हमें इसमें हाथ बिल्कुल भी अभी नहीं लगाना है जब तक यह एक तरफ से सीक ना जाए। और गैस का फ्लेम हमें स्लो ही रखना है। देखिए कुछ मिनट के बाद एक तरफ से यह सीख चुके हैं, बुलबुले उठने कम हो गए हैं, मतलब इन्हें एक तरफ से पलट लें। अब दूसरी साइड भी पलट कर इन्हें हमें गोल्डन ब्राउन होते तक इन्हें फ्राई कर लेना है। यकीन मानिए आप इस नाश्ते को सुबह की चाय के साथ या शाम की चाय के साथ बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। बस घर में कुछ रखे कुछ ही सामानों से मैंने इसे बनाकर तैयार किया और खाने में तो यह बहुत ही टेस्टी लगती है। देखिए इस तरह से हमारे सभी कटलेट्स फ्राई हो चुके हैं। आइए इन्हें अब तेल से बाहर निकाल लेते हैं। देखिए इस तरह से सभी कटलेट्स को बाहर निकाल लें। आइए अब इन्हें एक प्लेट में सर्व कर लेंगे। आपको मेरी कटलेट्स रेसिपी कैसे लगी कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो, मेरी मेहनत पसंद आए तो ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा इन्हें शेयर ज़रूर करें। हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।